जैहिन दोस्तों चलिए उस्तों बात करते हैं इस एक और कोशन के बारे में इस कोशन में एक्जाम नेने कहा है आप बिजनसमेन अर्निंग बाइट 25% इन वन येर बट डिक्रीज बाइट 4% इन दा नेक्स्ट येर गूइंग बाइट इस पैटन आफ्टर फाइफ येर हीस ट बढ़ जाती अच्छा एक साल में 25% बढ़ जाती है माना अगर उसकी प्रजेंट इंकम एक्स थी तो वह कितना बढ़ रहा है आपका 25% बढ़ रहा है यानि कि 25% मतलगा नहीं 25 ये इक साल में उसकी इंकम बढ़ कर आ जागी फिर कहा है कि अगले साल ला वह 4% decrease हो रहा है तो चार बटे में अगर मैं इसको 100 करूँगा तो 425 सो यानि कि एक बटे में 25 उसकी income decrease अगर income 25 है तो decrease कितने वन से हो रही यानि कि 24 यानि कि next year 24 भाय में कितना हो जागा आपका 24 25 अब कहारा कि ऐसी लगातार पांस साल चला तो पहले साल बढ़ी है दूसरे साल कम हुई है फिर अगले साल फिर बढ़ेगी तो पांच बटे चार से मंटिप्लाइ कर दिजिए फिर अगले साल फिर कम होगी 24 भाय में 25 कर दिजिए फिर अगली साल कि अगर फिर बढ़ेगी income तो कितने से बढ़ेगी, पांच बटे, चार से बढ़ेगी, अब वो कहारा, जो income जो है, वो कितनी है, सेवन, टू, ट्रिपल, जीरो है, तो इसको सोल कर लेते हैं, इस पच्चिस से ये गया, चार, छेकचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच कि माना कि मैंने कि प्रजेंट जो वैलियों इसकी वो X है X में वो बढ़ा कितना बढ़ा आपका 25% बढ़ा तो आप डिरेक्ट इसे X का 125 भाई में 100 भी लिख सकते हैं बट काटेंगे तो बाद में 25,500 और 25,500 तो 5 बटे 4 ही आगा तो मैंने हर बार इंक्रीज में 5 बटे 4 से मल्टिप्लाई किया और जब डिक्रीज की बार यह आई तो डिक्रीज में इसने कितना क्या 4% डिक्रीज भाई में 100 लिखूँगा तो 4 यानि कि एक बटे में 25 आगा यानि कि 25 थी तो घटी कितनी एक तो इसका डिफरेंस करूँगा तो घट कर कितनी कि 24 य में 25 जब भी कमी होगी 4% की तो मैं 24 य वाई 25 से मल्टिप्लाई कि तो पहले साल ये थी दूसरे साल घटी फिर अगले साल फिर बढ़ी फिर next year घटी फिर अगली साल फिर बड़ी इन सब का जब मैंने मैंने solve किया तो मेरे पास X into 9 by 5 है जो की बराबर होना चाहिए 72 000 के बराबर इसको मैं इधर ले गया काटा तो मेरे पास में 40,000 अंसर आया यानि कि जो उसकी present earning थी वो 40,000 थी यानि